नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपनी यूटूब चैनल प्रकास लूटिक में गाइस एकेटिव या फिर यूपीटिव देखिए सभी छातरों के लिए क्या कुछ अब्डेट आई है रिजल्ट को लेकर तो उस चीज़ को लेकर मैं वीडियो का अंदर complete way में discuss करने वाला हूँ साथ ही एक चीज़ और बताओंगा कि इस बार सभी छातरों को पास कर दिया जाएगा जी हाँ गाईज आप बिल्कुल सही सुन पा रहे हैं इस बार सभी छातरों को पास कर दिया जाएगा उसके लिए क्या time and conditions हैं क्या कुछ करना होगा सारी चीज़ों को कबर करेंगे वीडियो का अंदर वीडियो बहुत ज़्यादा important है वीडियो के एक भी पार्ट को please यार इसके मत करना वीडियो स्टाट करने से पर आप सभी से छोटी सी request है अगर अभी तिक चैनल को subscribe नहीं की हो तो कोई बात नहीं है अभी चैनल को subscribe करके bell icon को hit कर दो इससे क्या होगा next time में कोई भी एकेट यूरेटे वीडियो प्लोट करूँगा आपको बहुत आसानी से पता चल जाएगा तो चलिए guys जो भी भाई बहन मेरे से सवाल करना चाहते हैं मेरे Instagram ID को follow कर सकते हैं description मैंने link को already mention कर दिया है तो चलिए वीडियो को start करते हैं से पहले मैं आपको कुछ proof दिखाऊं कुछ articles दिखाऊं जिसमें प्रोफेसर राजिव कुमार ने क्या कुछ कहा है उस चीज़ को बताऊंगा लेकिन उससे पहले आप सभी को मैं बता देता हूँ कि मैं किस अधार पे कर रहा हूँ कि सभी छात्रों को पास कर दिया जाएगा guys जो result है वो zone में आने वाला है result जो मई में आने वाला था 15 मई को पूरा अंदाजा था वो ऐसा इस बार नहीं होने वाला है result पुरी उमीद है कि मई के पहले सब्ता आँ सारी जून के पहले सब्ता या फिर दूसरे सब्ता में आएगी तो देखिए अभी कॉपियां चेक नहीं हुई है पूरी साही साही बात मैं आपको बता रहा हूँ सटीक जनकारी मैं आपको दे रहा हूँ क्योंकि देखिए एक ट्यू में एक प्रोफेसर से मेरी बातचित बनती है और कहीं कहीं चीज़िया यार अपडेट हो जाती है पता चल जाता है आप समझ पा रहें न मैं क्या कहना चाहता हूँ तो देखिए अगर आपकी अभी कापियां नहीं चेक हुई है मतलब आप कुईट की कारण कापियां चेक होंगी तो कापियां कहीं ने कहीं लाइटली ही चेक होंगी निल बटे सनाटा लिखे हो 30 पेज भर दिये हो और कहानी कोशन पूछ रहा है आप बख रहे हैं मिली नाम पूछ रहा है तो आप कहानी बता रहे हैं तो ऐसा चीज नहीं होगा अगर ऐसा होगा तभी आपका बैक लगेगा तो चलिए अब आपको मैं कुछ हाटकल साइज अप प्रूफ के तौर पे दिखा देता हूँ और फिर आगे की बात बखरते हैं यहां से आप साब साब देख सकते हैं कि परिक्षाएं तो हुई पर फर्स गए प्रडाम जी हाँ गाइस कोईट के कारण फ़ी यहां से नहीं हुई है और भी क्लाम पूरी तरह से चिकप नहीं हुई है और ऐसे केस में क्या रिजल्ट आएगा, रिजल्ट में क्या रियायत बढ़ती जाएगी तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जो आडिकल है वो आपको उम्मीद करता हूँ कि क्लियर नहीं दिख रहा होगा आप वीडियो को धिहान से लिसन किजी डाक्टर एपीज़ी अब्दुलकलाम टेक्निकल इनिवरसिटी एके टियू की परिच्छाएं होली से पहले आयोजित हो गई लेकिन होली के बाद से संक्रमर बढ़ने लगा परिच्छा हुए एक महिना से जादा हो गए लेकिन अभी तक दो लाग कापिया स्कैन नहीं हुई है यसे में अगर 15 मई के बाद भी काम सुरू होता है तो कम से कम एक महिना लग सकता है परड़ाम आने में जी हाँ गाइस अब भी देखे अगर 15 माई के बाद से काम शालू होगा इसका ये मतलब है कि वो कॉपियां 15 माई के बाद से नहीं चेक होनेगी क्योंकि जो अनुमान करता है वो कोविट का केस बता रहा है कि माई की लाश्ट में और पिक पे जाने वाला है कोविट इंडिया में 10 लाग केसे पर डे आने वाला है तो ऐसे केस में क्या आपको लगता है कि कॉपियां चेक हो पाएंगी एक भी परसंट चांस नहीं है मेरे भाई मैं बता दूं कि जुन के पहले सब्ता में भी कॉपियां नहीं चेक हो पाएंगी और बहराल यहीं होगा कि फास्ट स्कैनिंग करें आप पास कैसे होंगी आपकी कॉपिया लाटली कैसे चेक होंगी तो देखिए गाईस यार उमीद करता हूँ वीडियो आपके लिए हेलफुल होगे वीडियो गर आपको एक भी परसंट अच्छी लगी हो तो प्लीज यार वीडियो को एक लाइक तो बनता है अगर एक भी बीडियो अप्लोड करूंगा बेहता असानी से नोटिफिकेशन द्रूपता चल जाएगा तो चलिए गाईस वीडियो को सेयर कर दो सारी फ्रेंड्स के पास जो भी फ्रेंड्स आपके पास होना चाहते है यार हर कोई पास होना चाहता है मैं भी स्टुडेंट हूं तो सबक पास होना चाहता है